नमस्कार दोस्तों, Hindi ChessBase India चैनल पर मैं niklesh jain आप सभी का हार्दिक अभिनंदन करता हूं। दोस्तों आज क्षमा चाहता हूं कि वीडियो लाने में थोड़ी सी देरी हो गई, लेकिन वीडियो बड़ा ज़बरदस्त है और ये जो गेम मैंने आज देखा Mikhail Tal का, वो दिखाता है कि Mikhail Tal क्या थे जब वो 12 साल की उम्र में थे। मतलब 12 साल की उम्र में बड़ा धमाका थे और अलग ही लेवल की शतरंज खेलते थे। आ, ये गेम आपको ये भी दिखाएगा कि कैसे Mikhail Tal आ, आ, ब्लंडर कर देते हैं बोर्ड पर और अपोनेंट को रियलाइज़ तक नहीं होता कि Mikhail Tal ने ब्लंडर की है। ये उनकी खूबी जो है वो काफ़ी लंबे समय तक रही। आइए देखते हैं मुकाबला। आ, मुकाबला खेला गया उन्नीस सौ उनचास में। पिछली सीरीज़ को कंटिन्यू कर रहे हैं जिसमें हमने ताल का पहला गेम दिखाया था 12 साल की उम्र में। ये भी उसी साल का है, 12 साल के थे। रीगा पायोनियर, पायोनियर करके एक टूर्नामेंट चल रहा था, मतलब कि जैसे रीगा में उन्होंने जूनियर चैंपियनशिप खेली थी, लातविया की राजधानी, वहीं पे ये मुकाबला उन्होंने खेला जिलबेर इजराइल के सामने। अब देखिए मुकाबला शुरू होता है ई फोर से। ताल वाइट हैं, जिब्राइल ब्लैक हैं। Four E six, D four, D five, knight D two. तो Mikhail Tal यहाँ पर जो है आप देखिए कि नॉर्मल डेवलपमेंट कर रहे हैं, जो नॉर्मल मूव्स हैं वो खेल रहे हैं। यहाँ पर उनके अपोनेंट खेलते हैं सी फाइव। डेफिनेटली ओपनिंग में तीसरा पॉन खेल रहे हैं उनके अपोनेंट। यहाँ पर शायद यहाँ पर जो मेन लाइन्स हैं वो नाइट एफ सिक्स वगैरह है, पर खैर anyway C five Mikhail Tal खेलते हैं ई इंटू डी फाइव और यहाँ पर क्वीन इंटू डी फाइव जो कि मेन लाइन भी है, knight G F three, knight C six. Okay, यहाँ पर Mikhail Tal ने खेला bishop C four, queen H five यहाँ पे खेलते हैं उनके अपोनेंट। अब यहाँ पर आप देखिए कि उनके अपोनेंट जो है लगातार कुछ रूल्स तोड़ रहे हैं, जैसे 3 बार पॉन चल चुके हैं, फिर उसके बाद क्वीन को भी ऑलरेडी अब उनको 2 बार चलना पड़ा है, हालांकि यहाँ तो फोर्स था। तो इसमें वाइट को जो है उसके डेवलपमेंट में फ़ायदा मिल रहा है। अभी देखिए आगे गेम कैसे होता है। डी इंटू सी फाइव, या डेफिनेटली बिशप बाहर आया, bishop C five, but immediately Tal खेलते हैं knight E four with the tempo. एक प्रकार से अटैक है बिशप के ऊपर, बट क्वीन का सपोर्ट है अभी। ओके, नाइट जी सेवन खेला उनके अपोनेंट। यहाँ पर Mikhail Tal बहुत अच्छी चाल खेलते हैं, खेलते हैं बिशप जी फाइव। मतलब आ, एक तो इस नाइट को जो है वो बिशप को जो है इस क्वीन से डिस्कनेक्ट कर दिया, मतलब ये क्वीन हैंगिंग हो गया। दूसरा क्वीन को कॉर्नर पे कर दिया और सेम टाइम जो है पीस का डेवलपमेंट भी हो गया। ओके, यहाँ पर उनके अपोनेंट ने जवाब दिया क्वीन जी फोर। आइडिया क्या है, क्वीन इंटू जी टू। लेकिन अगर आप देखें तो वो कंटिन्यू एक ही पीस को, कुछ पीसेस को बार बार, जैसे क्वीन तीसरी बार बोर्ड पर मूव कर रहा है। Mikhail Tal क्या कर रहे हैं अभी तक देखिए, हर चाल में ऑलमोस्ट उनका जो है एक पीस जो है, कितने पीस बाहर आ चुके हैं ऑलरेडी सबके सब, ठीक है। Now long castle की तैयारी है यहाँ पर, मतलब इनविटेशन है, अगर आपको मारना है तो क्वीन जी टू मार लीजिए, लेकिन आफ्टर, uh, रुक जी वन आप देख सकते हैं कि आपको ये हटना पड़ेगा एंड then आपको ये जो है, uh, बिशप आपका चला जाएगा, तो you can't take, आप मार नहीं सकते जी टू। तो क्वीन डी थ्री और यहाँ पर उनके अपोनेंट खेले बी सिक्स। ओके, ठीक है कि अपना पीस निकालना चाहते हैं। अब यहाँ पे Mikhail Tal करते हैं लॉन्ग कैसल, और इसके साथ ही Mikhail Tal का देखिए ऑलरेडी सब गेम ओवर बोर्ड ओवर में तो आप देखिए सारा डेवलपमेंट कंप्लीट हो चुका है, सारे पीसेस अच्छे से सेंट्रलाइज हैं, जो कि 12 साल की उम्र में, देखिए उस समय का 12 साल मुझे लगता है आज का आपको 7 या 8 साल काउंट करना चाहिए जो जो नॉलेज है बच्चों के पास। तो उस उम्र में उनके पीसेस देखिए उन्होंने बराबर डेवलप करके रखे हैं, पॉन की चिंता नहीं कर रहे हैं, डेवलपमेंट पर ध्यान दे रहे हैं और अपोनेंट की पीसेस को रिस्ट्रिक्टेड कर रहे हैं। तो ऑलरेडी उनका सेंस जो था अटैक के लिए वो बहुत तेज़ी से डेवलप हो चुका था। अब ये एक्चुअली आपको समझने में भी मदद करेगा कि कैसे एक अटैकिंग प्लेयर बिल्डअप होता है। तो ये उनका स्टार्टिंग फेज था। ओके, यहाँ पर उनके अपोनेंट ने कैसल कर लिया, लॉन्ग कैसल वो कर नहीं सकते और तो ऐसे में उन्होंने डिसाइड किया कैसल करना, और ये बहुत ही डेंजरस था। अब यहाँ पर Mikhail Tal जो है नॉर्मल चेस खेल सकते थे, नॉर्मल वो यहाँ पर देखिए H three, queen F five, G four, ये वेरिएशंस खेल सकते थे और ऑलरेडी वाइट यहाँ पर विनिंग है। बट Mikhail Tal यहाँ पर चूंकि वो डेस्परेट थे अटैक के लिए, जैसा कि नॉर्मली होता है, उन्होंने यहाँ पे खेला बिशप एफ सिक्स। आइडिया बहुत अच्छा था कि अगर अपोनेंट मारेगा so knight F six check, और आप देखिए कि ये क्वीन जो है किंग के प्रॉब्लम, बट ये एक ब्लंडर था। क्यों? क्योंकि Mikhail Tal यहाँ पर चेक मिस कर गए, चेक को चेक करना भूल गए, मतलब क्वीन एफ फोर चेक आ गया। ओके, किंग बी वन, और उनके अपोनेंट ने जी इंटू एफ सिक्स मारा जो कि नेचुरल था। अच्छा, एक्चुअली में ये पोजीशन अगर आज आप कंप्यूटर पर भी डालोगे तो ये टोटली विनिंग है ब्लैक के लिए। ब्लैक को क्या करना, अपने रिमेनिंग पीसेस, उसके दो तीन टास्क हैं। एक, किंग को सेफ्टी में ले जाए एच एट वगैरह। दूसरा, अपने इन पीसेस को जितना जल्दी हो वो डेवलप करे बिशप को। नाइट बी फोर जैसे थ्रेट्स आ रहे हैं ताकि क्वीन को डैमेज किया जा, इस स्क्वायर से हटाया जा सके, एंड then वो अपने पीसेस को सेंट्रलाइज कर सकते हैं। ठीक है, अब यहाँ पर आप देखिएगा कि इसके बाद Mikhail Tal तो ऐसे खेलते हैं जैसे गलती हुई ही नहीं, और उनके अपोनेंट जो है वो Mikhail Tal के सैक, उनको लग रहा है कि उन्होंने सेक्रीफाइस मारा है, तो वो कैसा खेल खेलते हैं। Mikhail Tal इमीडिएटली खेलते हैं जी थ्री, नेचुरल मूव है क्योंकि पॉन को पुश करना है लेकिन टेम्पो के साथ। तो यहाँ से आप देखिए वो स्टैंडर्ड भी फॉलो कर रहे हैं, उनको जाना जी फोर जी फाइव है लेकिन जी थ्री करके आ रहे हैं because एक टेम्पो गेन कर रहे हैं। Okay, queen H six, opponent queen H six पर जाता है। ओके, Mikhail Tal जी फोर। अब अपोनेंट को डर लगता है कि यार ये कहीं ये पॉन पुश के ये पॉन पुश आ गया तो ये क्वीन कहीं फंस नहीं जाए। ठीक है, तो इस पोजीशन पे एक्चुअली में उनको खेलना चाहिए था नाइट बी फोर खेलना चाहिए था, क्वीन ई टू वगैरह यहाँ पर आता एंड then उसके बाद वो अपना बिशप भी जो है वो निकाल सकते थे। यहाँ पर इवन किंग एच एट भी वर्क करेगा यहाँ पर, आ, लेकिन आ, उन्होंने ऐसा नहीं किया और ये गेम यहाँ से मतलब थोड़ा सा बच सकता था। उनके अपोनेंट ने यहाँ पे खेल दिया क्वीन एफ फोर, मतलब Mikhail Tal को जो है एक और मौका मिला मिला पॉन को पुश करने का। जी फाइव, यहाँ पे भी नाइट बी फोर इसके बाद भी आ रहा था पर उन्होंने नहीं मारा, तो अपोनेंट ने मारा F into G five, now knight F into G five. भले ही Mikhail Tal यहाँ पे पीस डाउन है, लेकिन मिखाइल के पास कुछ चीज़ें दिख रही हैं आपको। नंबर एक, ये, आ, ये ओपन फाइल हो चुकी है, ठीक है, किंग के अगेंस्ट, और यहाँ पे बार बार king H eight H seven आ रहा था, क्योंकि अगर आप ध्यान से देखो तो वाइट के पास क्या चीज़ मिस है, वाइट के पास उसके डार्क कलर का बिशप नहीं है। तो अगर किंग डार्क कलर पे चला जाएगा तो बहुत सारी समस्या जो है वो हो सकता हल हो जाए। ओके, उन्होंने नाइट जी एट पीस को डाल के डिफेंड करने का तरीका अपनाया, जो कि उतना सही नहीं है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे पॉन्स खुले पड़े हुए हैं, पॉन कभी ना कभी इस नाइट पर अटैक करेंगे, बट ठीक है। ओके, तो Mikhail Tal ने इमीडिएटली एच फोर खेला। ओके, अब फाइनली जाकर के उनके अपोनेंट ने नाइट बी फोर खेला। ताल यहाँ पर, लेकिन अब चूंकि पॉन जो देखिए ये मज़ेदार बात, पॉन एच फोर पे जा चुका है ना, वो यूं ही नहीं गया था एच फोर पर, बहुत सोच समझ के एच फोर पर गया था, क्योंकि Mikhail Tal queen H three आ गए। और अब देखिए अब कैसे उनके अपोनेंट जो है ट्रैप में फंसते हैं। यहाँ पर उनके अपोनेंट को जो है बिशप बी सेवन खेलना चाहिए था, अभी भी ब्लैक जो है वो विनिंग है, क्योंकि वाइट यहाँ पे मेट नहीं कर पाएगा अगर सही तरीके से डिफेंड किया जाए तो। लेकिन वो ट्रैप में कैसे फंसते हैं, ई फाइव जैसा ट्रैप, मतलब कि क्वीन को बिशप पॉन को हटके क्वीन पर अटैक है। लेकिन इसमें एक प्रॉब्लम क्या है, जो कि ताल का ट्रैप था उनके अपोनेंट के खिलाफ, ये बिशप ओपन हो गया उस चक्कर में। मतलब अगर ये पॉन यहीं रहता तो ये जो दो पॉन यहीं रहते तो ये बिशप जो है वो डेवलप नहीं हो पाता। लेकिन क्या हुआ, ई फाइव से थ्रेट से क्वीन पर अटैक तो हुआ, लेकिन वो बिशप डेवलप हो गया। ताल ने चुपचाप क्वीन जी टू खेल दिया, मतलब अपने पॉन को एच फोर पे ले जाके इस रूट को यूज कर लिया क्वीन को इंप्रूव करने के लिए किंग के खिलाफ। इससे अच्छा स्क्वायर क्या मिल सकता था। अपोनेंट ने यहाँ पे खेला एक और गलती करी, फाइनल गलती करी। यहाँ पे भी जो ऑप्शन था लास्ट किंग एच एट हटना चाहिए था ताकि वो बिशप कम डेंजरस रहता है, लेकिन इन्होंने लास्ट गलती की और खेल दिया बिशप एफ फाइव। क्या खेला होगा Mikhail Tal ने, उनका तो प्लान कंटिन्यू था एच फाइव, और यहाँ से एक बार फिर से बाजी जो है वो वाइट के हाथ में आ गई। अभी आपको नाइट अगर आपने हटाया कहीं तो आप जानते हैं कि अगर नाइट मान लीजिए कहीं हटाते हैं तो आप देख सकते हैं कि नाइट एफ सेवन जैसा मूव आ जाएगा और आपको बीच में जो है वो पीसेज डालने पड़ेंगे यहाँ पर। इवन अगर आप बिशप जी फोर वगैरह डालते हो तो आप देख सकते हो कि यहाँ पर नाइट एच सिक्स क्वीन बहुत कुछ आ रहा है, क्वीन जी फोर ही चेक आ रहा है यहाँ पर। आप क्वीन जी फोर चेक करके यहाँ पर गेम को उसके बाद नाइट को भी वापस यहाँ पर पीस को ले सकते हैं। तो आ, उनके अपोनेंट ने यहाँ पे खेला किंग जी सेवन, तो now Mikhail Tal ने एच इंटू जी सिक्स और यहाँ पर पीस जो है वो वापस मार लिया। अपोनेंट ने खेला यहाँ पर एच सिक्स, तो Mikhail Tal का वो जो बिशप बंद था ना, अब उसकी बारी आई। अब यहाँ पे देखिए फिर से पीस जो है वापस देना, पीस तो ले लिया, पीस वापस देते हैं, खेलते हैं बिशप इंटू एफ सेवन। अगर आपको मारना है तो मार लीजिए, बट मारना पॉसिबल है नहीं, क्योंकि आप देखो कि ये ये जो है इसकी एंट्री हो रही है रुक एस सेवन पर, चेकमेट हो जाएगी। तो आ, उन्होंने यहाँ पर उनके अपोनेंट ने जो है जिबलर ने खेला रुक इंटू एफ सेवन। ओके, तो ताल ने यहाँ पर खेला जी इंटू एफ सेवन। Now उन उनके अपोनेंट ने खेला एच इंटू जी फाइव, तो यहाँ पर नाइट इंटू जी फाइव। अब आप देख सकते हो बोर्ड पर कि Mikhail Tal के पास दो रुक हैं, एक नाइट है, लेकिन किंग जो है अपोनेंट का वो पूरी तरह से एक्सपोज है। भले अपोनेंट के पास डबल बिशप है और एक रुक भी है, लेकिन डिफेंस में कोई आ नहीं पा रहा है। उनके अपोनेंट ने यहाँ पे क्वीन इंटू एफ टू मारा। ओके, आप यहाँ वो चाहते थे कि भाई एक्सचेंज कर लो, लेकिन ताल क्यों एक्सचेंज करेंगे, यहाँ पर मेटी कर रहे थे, ताल ने एक और पीस सेक्रीफाइस दिया, knight E six, king into F seven, now queen G seven check, king E six, rook H six check, bishop G six देना ही पड़ा, queen into G six, king E seven, rook H seven, king यहाँ क्वीन जी सेवन, और यहाँ पर ये सब रेस चलती रही, queen D seven, king F eight और रुक एच एट चेकमेट। तो क्या स्टाइल में चेकमेट किया। और इमेजिन करिए कि 12 साल के Mikhail Tal, मतलब आज के आज के मैं मान कहूँगा कि 7-8 साल का बच्चा मानिए, क्योंकि अब उतना ही नॉलेज होता था उस समय, तो उस हिसाब से ये जो ताल के मोमेंट हैं, खासतौर पे ये बिशप मरने के बाद फ्री में, ओके डेफिनेटली अपोनेंट का योगदान है, लेकिन फिर भी 12 साल की उम्र में जो उनकी समझ है, जिस तरह से वो कैलकुलेशन कर रहे हैं, ये सब दिखा रहा है कि वो ऑलरेडी विश्व चैंपियन बनने की राह पर 12 साल की उम्र से ही चल पड़े थे। उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आया होगा, पसंद आया तो लाइक और शेयर जरूर करिएगा और सब्सक्राइब करिएगा चैनल को अगर पहली बार <laughs> देख रहे हैं तो। साथ ही साथ अगर आप हिंदी चेसबेस इंडिया को आगे ले जाने के लिए सहयोग करना चाहते हैं तो नीचे दिए गए लिंक के माध्यम से आप हमें सहयोग भी कर सकते हैं। देखते रहिए ChessBase India. ChessBase India के लिए मैं niklesh jain, जय हिंद।
तो उम्मीद है आपको हमारे वीडियो पसंद आए होंगे। अपने सुझाव हमें जरूर दें और याद रखें, शतरंज की हर छोटी बड़ी खबर के लिए जुड़े रहें चेस बेस इंडिया चैनल से। जी हाँ, चाहे वो खिलाड़ियों के इंटरव्यू या फिर वो खेल का विश्लेषण, चेस बेस इंडिया हमेशा आपके लिए खबरें लाएगा सबसे तेज, सबसे जल्दी। सब्सक्राइब करें Hindi chess base India channel को। अगर आप यूट्यूब पर देख रहे हैं तो सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ बेल आइकॉन दबाना ना भूलें दोस्तों, क्योंकि इसी से मिलेंगे आपको सारे नोटिफिकेशन। फेसबुक पर देख रहे हैं तो जरूर लाइक और शेयर करना ना भूलें।